क्या फिर एक महाविनाश आने वाला है? क्या पूरी duniya khatm ho jayegi? क्या 29 अप्रैल 2020 को दुनिया का अंत हो जाएगा? क्या एक विशालकाय चट्टान पृथ्वी से टकराने वाला है? ये साल 2020 शुरुआत से ही पृथ्वी के लिए महासंकट वाला रहा है। अभी पूरा विश्व जहां करो, कोरोना जैसे महामारी का सामना कर रहा है, तो अभी कोरोना का संकट खत्म भी नहीं हुआ तो क्या एक दूसरा महासंकट आने वाला है? इसके लिए इस वीडियो को पूरा देखिए और इस तरह की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक का बटन दबा दें और दोस्तों के बीच शेयर करें। 29 अप्रैल 2020 को पृथ्वी के बगल बगल से एक विशालकाय चट्टान गुजरने वाला है। ये चट्टान एक विशालकाय पहाड़ जैसा गोला है। इसका आकार करीब 4.1 किलोमीटर है, जो कि बहुत ही विनाशकारी है। अगर ये चट्टान पृथ्वी से टकरा गया तो लगभग पूरी पृथ्वी नष्ट हो जाएगी। अगर ये गोला समुद्र में गिरा तो सुनामी आ जाएगी। असल में यह एक astroi है जिसे क्षुद्र ग्रह कहा जाता है। इस तरह के बहुत सारे क्षुद्र ग्रह मंगल एवं बृहस्पति ग्रह के बीच में चक्कर लगा रहे हैं। नासा के वैज्ञानिकों ने ऐसे ही एक क्षुद्र ग्रह 52768 यानी कि जिसका नाम उन्नीस सौ अंठानवे ओ आर टू का पता लगाया है। यह astroi उन्नीस सौ अंठानवे में खोजा गया था गया था। तभी से वैज्ञानिकों की नज़र इस पर है। यह astroi सूरज का एक चक्कर लगाने में करीब बत्तीस साल लगाते हैं। नासा के वैज्ञानिक इस astroi के कक्षा को बारीकी से अध्ययन कर रहे हैं। ये astroi धरती के कक्षा से करीब बासठ लाख किलोमीटर की दूरी से गुजरेगा। वैसे तो इस astroi का धरती से टकराने की संभावना बहुत कम है, फिर भी नासा ने इसे पोटेंशियली हजार्डस की कैटेगरी में रखा है, मतलब कि महाविनाशकारी। लेकिन इस astroi की धरती से टकराने की संभावना ना मात्र के बराबर है, मतलब कि पॉइंट वन परसेंट से भी कम, क्योंकि यह इस क्षुद्रग्रह की दूरी जब पृथ्वी के बगल से गुजरेगा तो करीब बासठ लाख किलोमीटर होगा।
लेकिन वैज्ञानिकों के मुताबिक कुछ भी नहीं कहा जा सकता, क्योंकि astroid अपनी गति के साथ साथ दिशा बदलने में महारत हासिल की है। फिर भी चिंता करने की बात नहीं है, क्योंकि इस astroid की पृथ्वी से टकराने की संभावना बहुत ही कम है। फिर भी जब से ये astroid 29 अप्रैल 2020 को पृथ्वी के बगल से गुजरेगा तो इसे ज़रूर देखिएगा। यह astroid बहुत ही चमकीला है, इसे आप किसी अच्छे टेलीस्कोप से देख सकते हैं। इसलिए 29 अप्रैल 2020 को इस astroid को पृथ्वी के बगल से गुजरते वक्त दूरबीन से ज़रूर देखिएगा। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें एवं लाइक करें।